नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। समाजवादी पार्टी के संस्थापक संरक्षक उत्तर प्रदेश के तीन बार मुख्यमंत्री रहे Mulayam Singh Yadav अपने बीच नहीं रहे। यूं तो उनसे जुड़े कई किस्से हैं कि किस तरीके से एक गरीब परिवार का युवक उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और देश के रक्षा मंत्री की कुर्सी तक पहुंचा, लेकिन एक ऐसा वाकया है जिससे वो Mulayam Singh Yadav से मुल्ला मुलायम कहे जाने लगे। वाकया है साल 1990 का। वो मुख्यमंत्री थे। हिंदू साधु संतों ने Ayodhya कूच कर दिया था राम मंदिर बनाने के लिए। प्रशासन ने Ayodhya में कर्फ्यू लगा रखा था, जिसके चलते श्रद्धालुओं को प्रवेश नहीं दिया जा रहा था। जो विवादित ढांचा था उसके डेढ़ किलोमीटर के दायरे में बैरिकेडिंग कर दी गई थी। कार सेवकों की भीड़ बेकाबू हो गई। पहली बार 30 अक्टूबर 1990 पे को कार सेवकों पे Mulayam Singh Yadav ने गोली चलवाई थी, जिसमें पांच लोग मारे गए थे। लेकिन उसके बाद जो घटना घटी उसने पूरे देश का माहौल बदल दिया था। जी हाँ, 2 नवंबर को हजारों कार सेवक जो पांच लोग मारे गए थे और Ayodhya में राम मंदिर बनाने का जो आंदोलन था उस मकसद को लेकर के Hanuman Garhi के करीब पहुंच गए। uma bharti, अशोक सिंघल, स्वामी वामदेव जैसे बड़े हिंदुवादी नेता Hanuman Garhi में कार सेवकों का नेतृत्व कर रहे थे। ये तीनों नेता अलग-अलग दिशाओं से करीब पाँच पाँच हजार कार सेवकों के साथ Hanuman Garhi की तरफ बढ़े जा रहे थे। प्रशासन ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन 30 अक्टूबर को मारे गए कार सेवकों के चलते लोग गुस्से में थे। आसपास के घरों की छतों तक बंदूकधारी पुलिसकर्मी तैनात थे, लेकिन उन्हें बिल्कुल डर नहीं लग रहा था। वे बढ़े जा रहे थे, बढ़े जा रहे थे। वो 2 नवंबर सुबह का वक्त था। Ayodhya के Hanuman Garhi के सामने लाल कोठी की सकरी गली में कार सेवक जब आगे बढ़ रहे थे, पुलिस ने सामने से आ रहे कार सेवकों पर firing कर दी, जिसमें कि लगभग 18 से 20 लोग मारे गए। ये सरकारी आंकड़ा है, अनौपचारिक तौर पे ये आंकड़ा ज़्यादा बताया जाता है। इसी में कोलकाता से आए कोठारी बंधुओं की भी मौत हुई थी। कार सेवकों ने Ayodhya में मारे गए कार सेवकों के शवों के साथ प्रदर्शन किया। बड़ी मुश्किल से 4 नवंबर को कार सेवकों का अंतिम संस्कार हुआ था, लेकिन इसके बाद आंदोलन इस तेज हो चला था। उनके अंतिम संस्कार करके उसकी राख देश के अलग-अलग हिस्सों में भेजी गई थी। इस घटना के बाद ही Mulayam Singh Yadav मुल्ला मुलायम भी कहे गए। उनका जो वोट बैंक तैयार हुआ वो मुस्लिमों का और पिछड़ों में खास तौर से दलितों का, यानी कि यादव और मुस्लिम वोट बैंक इस घटना के बाद ही बना था। और आगे चल कर के उन्होंने बानवे में अपनी पार्टी समाजवादी बनाई थी।
1990 की इस घटना के 23 साल बाद जुलाई 2013 में Mulayam Singh Yadav ने एक इंटरव्यू में कहा था कि उन्हें गोली चलवाने का अफसोस है, लेकिन उनके पास और कोई विकल्प नहीं था। उनके सामने मंदिर, मस्जिद और देश की एकता का सवाल था। बीजेपी के लोग Ayodhya में 11 लाख की भीड़ कार सेवा के नाम पर ला करके खड़ी कर दिए थे। देश की एकता के लिए उन्हें गोली चलवानी पड़ी, ऐसा उनका कहना था और साथ में अफसोस भी जाहिर किया था। इस तरीके से 1990 में भीड़ पे गोली चलवा करके मुलायम सिंह यादव बने मुल्ला मुलायम, जिसकी आलोचना भी खूब की जाती है, और वहीं से यादव मुस्लिम का उनका वोट बैंक भी तैयार हुआ था। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।